Hello everyone, welcome back to my channel. और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको ज़रूर कर दीजिए। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ख़ास वीडियो जिसमें पेरेंट्स कुछ ऐसी गलतियाँ कर देते हैं जिसकी वजह से बच्चों को आगे बहुत बड़ी प्रॉब्लम देखनी पड़ती है या पेरेंट्स को देखनी पड़ती है। तो इसी टॉपिक पे आज हम बात करेंगे। तो वीडियो को जल्दी से शुरू कर लेते हैं और वीडियो को दोस्तों एंड तक ज़रूर देखना। मैं काफ़ी खास चीज़ें बताऊंगी जिससे आप जब बच्चा बीमार होता है तो आपको ऐसी क्या गलतियां नहीं करनी चाहिए कि बच्चे का बुखार ज़्यादा तेज़ ना हो जाए या आप उसे डॉक्टर के पास ले जाने तक की नौबत ना आए। तो चलिए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात यह है दोस्तों कि जब आपके बच्चे को बुखार आता है यानी फीवर आता है, अगर वो बिल्कुल नवजात शिशु है तो भी, या अगर बड़ा बच्चा है तो भी, या 1 ईयर प्लस है या 6 मंथ प्लस है, जिस भी एज पे बच्चा है तो हमें कुछ गलतियां नहीं करनी चाहिए। जब उनको फीवर आता है तब हम क्या सोचते हैं कि हम अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा कपड़े पहना देते हैं। क्या करते हैं, मतलब लेयर टू लेयर हम कपड़े पहनाते चले जाते हैं कि कहीं इसको ठंड तो नहीं लग रही है, इसको ये इतना गर्म क्यों हो रहा है, इसको कपड़े पहनाओ, इसको ठंड लग रही है। तो ऐसा हमें बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर बच्चे का शरीर गर्म है, अगर आप उस पर और लेयर टू लेयर कपड़े पहनाते जाओगे तो उसका जो तापमान है शरीर का वो धीरे धीरे बढ़ता जाएगा और फीवर जो है वो बढ़ता ही जाएगा। तो आपको ऐसे टाइम पे एकदम रिलैक्स रहना है, काम रहना है। अगर आपके बच्चे को बुखार आ जाता है तो कोई बड़ी बात नहीं है, बड़ी ही नॉर्मल सी चीज़ है। तो आपको अपने बच्चे को ऐसा नहीं है कि बहुत ढेर सारे कपड़े आपने उसे पहना दिया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। बिल्कुल जो नॉर्मल कपड़े होते हैं जो वो रेगुलरली पहनता है वही कपड़े आपको उसको पहनाने होते हैं और उसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा कपड़े नहीं पहनाने होते। एकदम उसको जैसे वो कपड़े पहनता है वैसे ही कपड़े पहनाने होते हैं। दूसरी चीज़ आपको ध्यान रखनी होती है कि अगर आपके रूम में एसी या कूलर रेगुलरली चलता है, मतलब जो पेरेंट्स होते हैं जिनके घरों में रेगुलर एसी चलता है, तो ऐसा नहीं है कि अगर आपका बच्चा बीमार हो गया है तो उसे बुखार है तो आप एसी बंद कर दो, ऐसा नहीं करना चाहिए। नॉर्मल टेम्परेचर होता है जिसको मतलब उसकी बॉडी को ये सब झेलने की आदत होती है। अगर आपके रूम में या आपके घर में एसी चलता है तो आप उसको चला के रखो, ऐसा मत करो कि नहीं सारी चीज़ें बंद कर दो और बच्चे को एकदम कवर करके रखो, तो इससे तबीयत और ज़्यादा ख़राब होगी और ज़्यादा बिगड़ेगी। ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। जो नॉर्मल रूटीन होता है उसी तरीके से आपको रखना है, नॉर्मल टेम्परेचर ही बना के रखना है अपने रूम में या घर में जहाँ भी आपका ऐसा रहता है आप वैसे का वैसा ही रखो। तीसरी चीज़ दोस्तों आपको देखनी है कि जब आपका बच्चा बीमार है तो कुछ बच्चों का प्रॉब्लम होता है कि बच्चे दूध बिल्कुल भी नहीं पीना चाहते। मतलब अगर आपका बच्चा थोड़ा सा बड़ा है, 1 ईयर प्लस है या 6 मंथ प्लस है, आप उसे दूसरा बॉटल वाला फीड करवाते हो या फिर बफेलो मिल्क देते हो या काउ मिल्क देते हो, जो भी मिल्क आप उन बच्चों को देते हो, अगर बच्चा बीमार है और मना कर रहा है कि मुझे नहीं पीना या वो नहीं पीना चाहता है, उसकी इच्छा नहीं हो रही है, तो पेरेंट्स मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप बच्चों के साथ फोर्सफुली ना करें, आप उनको फोर्स ना करें कि वो दूध पिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। जब आपका बच्चा बीमार होता है तो आप उसे, अगर वो मिल्क नहीं पीना चाहता तो आप उसे मिल्क मत पिलाओ।
क्योंकि वो काफ़ी हैवी होता है, डाइजेस्ट होने में उसे दिक्कत होती है, इसलिए आप उस टाइम पे उन्हें मिल्क मत पिलाओ। अगर आप अपने बच्चों को ब्रेस्ट मिल्क पिलाते हो या फिर फीड करवाते हो तो वो ज़रूर करवाओ, क्योंकि उससे बेहतर और कुछ भी नहीं है बुखार के टाइम पे, फीवर के टाइम पे उससे बेहतर कुछ भी नहीं है। अगर आपके बच्चों को फीवर आ रहा है और वो चाहता है कि उसे ब्रेस्ट मिल्क चाहिए या आप उस टाइम उसे ब्रेस्ट मिल्क करा सकते हो तो आप उसे वही कराओ, इससे वो काफ़ी काम होगा और उससे ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। तो फोर्सफुली आप बच्चों को दूध ना दें बिल्कुल भी। नेक्स्ट चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है, जब आपके बच्चों को फीवर आता है तब आपको उन्हें नहलाना नहीं है। पेरेंट्स ये सोचते हैं कि अरे फीवर थोड़ा बहुत आया है, ऐसे नहला के एकदम फ्रेश कर देते हो तो उसका ना बढ़िया सा हो जाएगा, एकदम फ्रेश फ्रेश फील करेगा, बुखार चला जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है दोस्तों। बच्चा जब बीमार है तो हमें उसे स्पॉन्ज बाथ देना होता है, या फिर आप गीले कपड़े से उसकी बॉडी को वाइप कर सकते हो, क्लीन कर सकते हो, लेकिन उसको नहलाना नहीं है। अगर आपका बच्चा इस कंडीशन में कि हाँ वो नहा सकता है तो ही आप उसे नहलाओ। अगर आपका बच्चा आपको लगता है कि वो नहीं नहाना चाहता है या फिर वो उसे इरिटेशन हो रही है, परेशान हो रहा है या तेज़ बुखार है, तो आप उस बच्चे को बिल्कुल भी मत नहलाओ। उसको सिर्फ और सिर्फ आप स्पॉन्ज बाथ दीजिए और न्यूली क्लॉथ पहनाइए जो रेगुलरली आप उसको पहनाते हो, तो उसको काफ़ी अच्छा फील होगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट चीज़ ध्यान रखनी है कि जब भी आपके बच्चे को फीवर आता है, पेरेंट्स क्या करते हैं ना, ये सोचते हैं जैसे हम लोग बड़े लोग होते हैं कि जब फीवर आता है तो गोली ली और फीवर गायब। बच्चों के साथ ऐसा नहीं होता है दोस्तों। जो छोटे बच्चे होते हैं, जो 6 मंथ से भी छोटे होते हैं, उनका हमें खास ध्यान रखना पड़ता है। हम उनको कोई ऐसी टैबलेट या सिरप नहीं दे सकते विदाउट रिकमेंडेशन डॉक्टर के, हम नहीं दे सकते हैं, देनी भी नहीं चाहिए क्योंकि वो सिर्फ उस टाइम ब्रेस्ट मिल्क लेते हैं। अगर आपका बच्चा 6 मंथ से भी छोटा है तो आपको उसे कुछ भी नहीं देना है। अगर उसको फीवर आ जाता है तो आप अपने डॉक्टर को दिखाएं, डॉक्टर से कंसल्ट करें। नहीं तो अगर नॉर्मल फीवर है, वायरल वगैरह चल रहा है, तो आप उसको सिर्फ और सिर्फ ब्रेस्ट मिल्क दें, वो अपने आप ठीक हो जाएगा। आपको थोड़े पेशेंस रखने होंगे। लेकिन अगर आपका बच्चा 6 मंथ से प्लस है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास इतना समय नहीं है या रात हो रही है काफ़ी, आप डॉक्टर से कंसल्ट नहीं कर सकते, तो आपको सिर्फ एक चीज़ फॉलो करनी है कि आपको मैंने ऐसा बताया कि ज़्यादा कपड़े नहीं पहनाने हैं, कवर नहीं करना है कि नहीं इसे कंबल उड़ाओ या चादर उड़ाओ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, नॉर्मल रखना है। आपको उसे गीले पानी की पट्टी उसके सर पर रखनी है। ये बहुत बहुत ही ख़ास चीज़ है जो आप अपने बच्चों के साथ कर सकते हो जब उनको फीवर आता है। गीला मतलब एक नॉर्मल सा कपड़ा पानी के अंदर भिगो के, नॉर्मल पानी भिगोना है, आइस वाटर नहीं, फ्रिज का वाटर नहीं यूज़ करना है। नॉर्मल जो टैप वाटर होता है उसके अंदर आपको डिप करना है और एक पट्टी बनानी है और उसके सर पे रखनी है। और ऐसा आप कई बार रिपीट कर सकते हो, बार बार रिपीट करो तो आपके बच्चे का फीवर जो है वो एकदम कंट्रोल में रहेगा और हो सकता है वो धीरे धीरे फीवर उतर भी जाए। तो आपको ये सारी मतलब एक जो माइनर स्टेज आती है कि अब मुझे डॉक्टर के पास जाना ही पड़ेगा, तो वहाँ तक आप नहीं पहुँचोगे। या फिर अगर रात हो रही है आप डॉक्टर के पास नहीं जा सकते, तो आप ये कुछ मेरी टिप्स अपना सकते हो जिससे आपका बच्चा काम रहेगा, ज़्यादा फीवर नहीं बढ़ेगा। और आपको अगर सुबह भी लगता है कि नहीं इसका फीवर अभी भी नहीं है, तब आप उसके डॉक्टर के पास ले जा सकते हो।
लेकिन अगर आप सिचुएशन को कंट्रोल कर सकते हो तो आप इन कुछ बेसिक स्टेप से उस सिचुएशन को कंट्रोल कर सकते हो और आपके बच्चे का फीवर में भी उतर भी सकता है। तो ये तो दोस्तों मेरी कुछ छोटी सी खास टिप, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है क्योंकि मैंने इन्हें एक्सपीरियंस करा है। जब मेरे अद्विक को फीवर आता था तो मुझे डॉक्टर, जब मैं होता था कि रात में कि मैं किसी डॉक्टर के पास नहीं जा सकती या फिर अब मैं क्या करूं, डॉक्टर भी नहीं है, मैं किसको फ़ोन करूं, ऐसे हम ऑनलाइन डॉक्टर को बात नहीं कर सकते हैं उस टाइम पे भी। तो सिर्फ मैं बहुत ही बेसिक सी चीज़ करती थी, नॉर्मल कपड़ों में रखती थी, कोई कवर नहीं करना कि ठंड लग रही है, ऐसा कुछ नहीं करती थी मैं। और उसके गीले पानी की पट्टी रख के उसका बुखार एकदम कंट्रोल हो जाता था और वो एकदम ठीक हो जाता था कुछ ही दिनों के अंदर। जहां आपको लगता है कि नहीं, ऐसी इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, मुझे डॉक्टर के पास जाना चाहिए, तो आप वहाँ पे डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। तो ये थी दोस्तों मेरी कुछ खास टिप्स जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपका बच्चा बीमार हो जाता है, उसको फीवर आ जाता है अचानक, तो आप ये टिप्स फॉलो कर सकते हो और मतलब श्योरली मैं यह कह सकती हूँ कि आपकी जो सिचुएशन है वो कंट्रोल में हो जाएगी, बच्चे का फीवर भी धीरे धीरे कम हो जाएगा। अगर दोस्तों मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हो सकता है किसी के काम आ जाए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।